Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ एक नई डिश आपके लिए, वो भी आलू के पराठे। तो ये बनाएंगे हम दो प्रकार से, वो भी इजी और सिंपल तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो आलू लिए हैं उबले हुए। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सी डालेंगे हम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच के करीब जीरा ऐड करेंगे और आधा चम्मच के करीब अजवाइन लेंगे, जिसे हाथ से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे, और स्वाद अनुसार नमक। अजवाइन को क्रश करके डालते हैं तो उससे खाने में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, स्वाद बढ़ जाता है। अब इसको अच्छे से मैश कर लें चम्मच की सहायता से, या फिर अपने हाथों से भी आप कर सकते हैं, ताकि मसाले सारे अच्छे से मिल जाए उसमें। देखिए काफ़ी अच्छे से मिल गया है, मैंने सारा क्रश कर लिया है। अब शुरू करते हैं। आटा जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरह गूंदना है, जिसको हल्का सा थोड़ा छोटी रोटी के बराबर बेल लेंगे। अब इसमें हम जो हमने आलू की फिलिंग बनाई थी वो उसमें भर देंगे और इस तरह से सल देते हुए गोल गोल करते हुए उसको एक पेड़े का आकार देंगे हम, और हल्का सा प्रेस करके फिर इसको बेल लेंगे हल्के हाथों से। हल्के हाथों से बेलें ताकि फिलिंग हमारी बाहर ना आए। हल्के हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से गोल शेप दें। अब इसको सेकेंगे हम तवे पे डाल के। दोनों साइड से तेल लगाएं, आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। मैं इसमें तेल लगा रही हूँ। दोनों तरफ से तेल लगाते हुए अच्छे से सेकें इसको। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। देखिए काफ़ी अच्छे से सिक गया है, तैयार है हमारा आलू का पराठा। तो चलिए अब दूसरे तरीके से बनाते हैं। अब एक रोटी बेलेंगे हम, अच्छे से गोल गोल बना लें। बैकग्राउंड में एक डॉगी की आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ थोड़ा उसे इग्नोर करिएगा। अब एक उबला हुआ आलू लेंगे हम और किसनी की सहायता से अच्छे से किस लेंगे। देखिए आलू किस लिया है मैंने। अब इसे अच्छे से पूरी रोटी पर फैला दें।
और इसमें डालेंगे हम हल्की सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे जीरा, थोड़ा सा अजवाइन, हल्का सा एक पिंच नमक ऐड करेंगे। अब इसे बीच से थोड़ा सा कट करेंगे हम, हाफ तक कट करना है। अब इसे पलट कर ट्रायंगल शेप में फोल्ड करते हुए इस तरह से पूरा फोल्ड कर देंगे और अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि ये खुले ना किसी तरफ से। अब इसको अच्छे से हल्के हाथों से बेल लेंगे हम। देखिए पराठा हमारा पूरा बेल चुका है। अब इसे तवे पर हम सेकेंगे। पलट के दोनों तरफ से तेल लगा कर अच्छे से सेके। आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं। देखिए काफ़ी अच्छा सेक गया है पराठा हमारा, दोनों तरफ से सेके उसको। तो तैयार है हमारा पराठा। आलू के पराठे आज दो तरह से बनाए हैं हमने। ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक हेल्दी रहिए, फिट रहिए। Thank you for watching.